Hello everyone, welcome to my channel. So here we have taken another chapter of class 8th, that is uh, reproduction and endocrine system. Okay, तो बेसिकली इस चैप्टर में हम reproduction और endocrine सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं। एंड uh, इस चैप्टर में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं, दैट विल बी reproduction, जिसमें हम लोग एसेक्सुअल मतलब मोड ऑफ reproduction के बारे में पढ़ेंगे, सेक्सुअल और asexual reproduction. फिर इसके बाद हम लोग इंटरनल और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन पढ़ेंगे, जो कि हम लोग सेक्सुअल reproduction में पढ़ेंगे। फिर इसके बाद reproductive system in humans, male और फीमेल, इसमें दोनों रहेगा। Determination of sex of baby, ठीक है, इसके बारे में पढ़ेंगे। फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे पॉपुलेशन ग्रोथ, और उसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं endocrine सिस्टम के बारे में, ठीक है। So, uh, before starting of the chapter I will say कि जिन्होंने भी अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please do a subscription and, uh, press the bell icon also, ताकि जो भी, जितने भी वीडियोस आए उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Okay, and share this video and all the videos of mine with the other, uh, with your other friends also, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। सो वी ऑल नो कि पहली बात ये, अ, reproduction की मीनिंग जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि अर्थ पे जितने भी ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात हो रही है, अर्थ पे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनको एक ना एक दिन डाई होना ही होना है, ठीक है, उनकी डेथ है, ठीक है, एक ये नेचुरल कॉज है कि उन, अगर उन्होंने बर्थ लिया है तो उनकी डेथ भी ए, है कि हाँ उन्होंने बर्थ लिया है तो उनको डेथ भी निश्चित है कि होना है, ताकि एक जो, अ, इक्विटी है वो बनी रहे। ऐसा नहीं है कि पूरा, अ, ह्यूमन बींग्स ज़्यादा या कोई भी क्रिएचर ज़्यादा होते जाएंगे, ज़्यादा होते जाएंगे, तब तो फिर, अ, ये अर्थ फिर हमारे लिए तो बहुत ही छोटी पड़ जानी है, ठीक है, अगर बहुत ज़्यादा एक पॉपुलेशन ग्रोथ होती रही और लोगों की डेथ नहीं होगी तो। अगर लोगों की डेथ हो रही है तो उनका बर्थ भी ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि केवल डेथ डेथ हो रही है तो जितने भी स्पीशीज़ होंगे फिर वो कैसे हमें मिल पाएंगे। जैसे we have, uh, talked about, uh, so many species, uh, species के बारे में हम लोगों ने कंजर्वेशन चैप्टर में भी पढ़ा कि बहुत सारे ऐसे स्पीशीज़ हैं जो कि ख़त्म हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। जस्ट लाइक अभी हम लोगों ने डोडो की बात की थी, फिर डायनासॉर्स हैं, वो ऐसे स्पीशीज़ हैं जिनकी अब जो प्रजाति है वो हमें ने-, दे-, आज देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। तो ऐसा ना हो कि वो स्पीशीज़ ही डाई हो जाए, ठीक है। तो all the living organisms we all know के live for a certain period of time, सबका कुछ ना कुछ समय निश्चित है कि ये इतने साल, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, चाहे वो इंसेक्ट्स हों छोटे से छोटे, चाहे वो ह्यूमन बींग्स हो, उनका एक, एक, अ, कह सकते हैं ना सर्टेन पीरियड एक डिसाइड होता है कि हाँ वो कम से कम इतने साल तक जीते हैं, ठीक।
कुछ उससे ज़्यादा भी जी जाते हैं, ठीक है, बट एट द एंड उनको ये एक चीज़ डिसाइडेड है कि उनकी डेथ होनी ही होनी है, ठीक है। बट अब उनकी अगर डेथ हो जाएगी तो फिर जितने भी, अ, उनके जो स्पीशीज़ हैं, उनकी जो स्पीशीज़ है उन उसको भी तो हमें ऐसे ही करके रखना है ना कि हाँ वो प्रिजर्व रहें या वो आगे बढ़ते रहें, ठीक है। मान लीजिए अगर डॉग्स हैं, डॉग्स वी ऑल नो कि अगर इन इनकी जो स्पीशीज़ हैं अगर इनकी डेथ हो जाती है तो फिर ऐसा तो है नहीं कि अगर डॉग की डेथ हो गई अभी अभी हम लोग देखते हैं तो कोई और डॉग देखने को नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। तो इनकी जो स्पीशीज़ है वो है हमारे यहाँ पर, ठीक है, अगर हम कहें तो हमारे अर्थ पे है सफिशिएंट अमाउंट में हम कह सकते हैं। तो इसी तरीके से हर स्पीशीज़ की बात हो रही है कि एक स्पीशीज़ को कंटिन्यू करने के लिए वो क्या करते हैं, अपने यंग वन को प्रोड्यूस करते हैं। क्या करते हैं, अपने यंग वंस को, मतलब अपने अपने ही तरीके की छोटे छोटे प्रजाति को वो प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। चाहे वो आपके बर्ड्स हों, चाहे कोई भी एनिमल्स हों, चाहे वो ह्यूमन बींग्स ही क्यों ना हो, ठीक है। तो अपने तरीके की स्पीशीज़ को कंटिन्यू करने के लिए वो अपने यंग वंस को, अपने तरीके के यंग वंस को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो reproduction है क्या? Reproduction एक ऐसा प्रोसेस है which is required to maintain the species of the organism, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि अगर कोई पर्सन रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है तो वो सर्वाइव ही नहीं कर सकता, ठीक है। ये ये कोई कंपल्शन नहीं है कि अगर if somebody can not reproduce तो इसका मतलब नहीं है कि वो सर्वाइव ही नहीं कर सकता ना, ऐसा नहीं है, ठीक है। बट reproduction है क्या? Reproduction अगर हम देखें तो एक ऐसा प्रोसेस है, दिस इज़, आप कह सकते हैं it is defined as the process of producing young ones, जिसमें यंग वंस प्रोड्यूस हो सकते हैं ऑफ इट्स ओन काइंड्स, ठीक है, ऑफ इट्स ओन काइंड्स, ठीक। तो reproduction एक फंडामेंटल एट्रीब्यूट्स है ताकि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो अपने तरीके के अपने तरीके के यंग वंस को प्रोड्यूस कर सकें, ठीक है, ताकि जो उनकी स्पीशीज़ है वो आगे कंटिन्यू कर सके, ठीक है। इस प्रोसेस से हमें न्यू इंडिविजुअल्स देखने को मिलते हैं, फिर वो ग्रो करते हैं। मान लीजिए कि एक मान लीजिए कि फिर अगर एक न्यू इंडिविजुअल एक छोटा सा कोई सेल है, फिर वो बड़ा होता है, फिर उसके बाद उसकी जब ग्रोथ होगी उसमें से फिर रिप्रोड्यूस होगा, फिर फिर आपको सेल्स देखने को उनमें से मिलेंगे। जैसे अगर हम अगर हम बात कर लेते हैं ह्यूमन बीइंग्स की या किसी एनिमल्स की, ठीक है, तो आ, हम देखते हैं कि पहले एक छोटा सा अगर हम एक यंग वन रहता है, धीरे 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 करके वो यंग वन बड़ा होता है, उसकी ग्रोथ होती है, फिर वो रिप्रोड्यूस करता है और अपने तरीके का एक दूसरा एक अपने तरीके का एक और, अब कह सकते हैं ना, एक अपने तरीके का एक और यंग वन प्रोड्यूस करता है, या आप कह सकते हैं न्यू इंडिविजुअल अपने तरीके का वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो reproduction किस किस चीज़ में हेल्प करता है ताकि जो कॉन्टीन्यूटी है लाइफ की वो बनी रहे, ठीक है। क्या है? ताकि जो कॉन्टीन्यूटी है लाइफ की बनी रहे, और ताकि जो स्पीशीज़ है, जो जितने भी स्पीशीज़ हैं, अलग-अलग स्पीशीज़ होते हैं ना, अलग-अलग स्पीशीज़ की जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज़ करती रहे, ठीक। In the evolution of the most favourable variations over a period of time, जैसे कि मोस्ट फेवरेबल कंडीशन में भी जैसे कि वो सर्वाइव कर सके, एक एवोल्यूशन आप कह सकते हैं ना कि अब ताकि वो एक समय के बाद में over a period of time वो वे मोस्ट फेवरेबल वेरिएशंस में भी रह सकें, ठीक है, अपने आप को अडॉप्ट कर, मतलब उस जगह को अडेप्ट करके रह सकें, ठीक है। अब यहाँ पर reproduction की एक डिफिनीशन दिखाई गई है, बताई गई है, विच विल बी कह सकते हैं ना कि एकदम सही अप्रोप्रिएट डेफिनेशन है। The process of new individual from parents of the same species is called reproduction. Okay, reproduction is one of the most important characteristic of the organism, ठीक है, most important characteristics of the organism है ताकि वो अपने तरीके के यंग वंस को प्रोड्यूस कर सकें। ओके, सो जो reproduction की अगर हम बात कर रहे हैं तो जनरली टू टाइप्स के रिप्रोडक्शंस होते हैं, ठीक है, टू टाइप्स के मेथड्स हैं जिनसे reproduction हो सकता है। First is asexual and second is sexual, ठीक है। तो पहले हम सेक्स asexual reproduction पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में सेक्सुअल reproduction पढ़ेंगे, ठीक है। तो asexual reproduction पढ़ लेते हैं कि asexual reproduction क्या होता है। पहले आप इस डायग्राम के थ्रू समझ लीजिए कि asexual reproduction क्या है, ठीक है। ये देखिए, क्योंकि बडिंग इन हाइड्रा ही अच्छे से बताया गया है, बाकी जो binary of binary fission in amoeba बताया गया है इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्शन तो नहीं दिया गया है, but I will explain you कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक। तो अ, <clears throat> जैसे कि मान लीजिए ये हाइड्रा है, ठीक है, अब ये बडिंग इन हाइड्रा बताया गया है, ठीक है। तो ये एक ऑर्गेनिज्म है that is called as hydra, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे हाइड्रा है, ये इनके टेंटिकल्स हैं, ठीक है, क्या है ये, इनके टेंटिकल्स हैं, ओके। फिर इसके बाद में ये आप छोटा सा ये आउटग्रोथ देख रहे होंगे इसमें, ठीक है, क्या देख रहे हैं, छोटा सा आउट आउटग्रोथ देख रहे हैं, जिसे हम लोग बड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बड। अब क्या होगा, जैसे ये धीरे धीरे अभी ये अभी ये इसका न्यू इंडिविजुअल है, इसमें छोटी सी बडिंग है, ये फिर धीरे धीरे बड़ा होगा, इसकी बडिंग भी बहुत बड़ी होती जाएगी धीरे धीरे, आउटग्रोथ, ठीक है। इसके टेंटिकल्स भी उसी तरीके से ग्रोथ करेंगे। फिर इसके बाद ये जो हाइड्रा है, इसकी जो आउटग्रोथ ये जो ये हुई है, ये धीरे धीरे करके ये क्या होगा, धीरे धीरे करके और बड़ा होता जाएगा। फिर उसके बाद ये इसमें से डिटैच हो जाएगा, इसमें से ये ऐसे डिटैच हो जाएगा, टूट जाएगा, ठीक है। फिर टूट करके ये अपना एक न्यू, एक न्यू हाइड्रा बना लेगा, ठीक है। उसके लिए इसको फेवरेबल कंडीशन की भी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। न्यू हाइड्रा बना लेगा जिसमें से फिर एक छोटी सी ऐसे बड टाइप का आपको दिखेगा और ये टेंटिकल्स तो दिखेंगे ही दिखेंगे, ठीक है। इसमें आपने देखा, पहली चीज़ आप इसमें ये देखिए कि इसमें दो गैमीट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। इसमें दो गैमीट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ओके। इसमें पहली चीज़ तो इनमें क्या-क्या चीज़ है, चीज़ होता है कि पेरेंटल कैरेक्टर से ये एकदम कार्बन कॉपी रहेगा। ये जो नया इंडिविजुअल आप तैयार होगा, ठीक है, ये जो नया ऑफस्प्रिंग तैयार हो गया, ये इसका जस्ट कार्बन कॉपी, जिसे हम लोग कहते हैं ना कि आप कहते हैं कि क्लोन ऑफ पेरेंट, ठीक है, ये एकदम कार्बन कॉपी रहेगा इसका, ठीक है। और इसमें पेरेंटल कैरेक्टर्स भी रहेंगे, जैसे इसमें टेंटिकल्स हैं वैसे इसमें भी टेंटिकल्स रहेंगे, जैसे इसमें आपको बर्ड दिखाई दे रहा है वैसे इसमें भी बर्ड दिखाई देगा, ठीक है। और इनको फेवरेबल कंडीशन मिलेगा ताकि दूसरा हाइड्रा ये तैयार कर सके। समझ में आया? तो मेन चीज़ क्या है कि ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है क्या? ये एक ऐसा मेथड होता है जिसमें सिंगल ऑर्गेनिज्म क्या होता है वो रिप्रोड्यूस करते हैं अपने एक, मतलब अपने टाइप के, अपने टाइप के सेल्स को वो और रिप्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। एक या एक से ज़्यादा भी करते हैं, एक या एक से ज़्यादा भी वो अपने टाइप के ऑर्गेनिजम्स को रिप्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि दो गैमीट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, एक सिंगल ऑर्गेनिज्म ही होता है जो कि रिप्रोड्यूस करता है ए अपने ही तरीके के एक या एक से ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स को। समझ में आया? ठीक है। इसके बाद ये this will be the definition of asexual reproduction. अब इसमें जो मैंने बताया कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमीट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मतलब मेल या फीमेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिंगल ऑर्गेनिज्म ही रिप्रोड्यूस करता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। मतलब इसमें दो गैमीट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मतलब समझ में आ रहा है ना, मेल और फीमेल ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि मेल मतलब मेल फीमेल इसमें नहीं होता है, समझ में आया। Only single parent is involve in this type of reproduction, only single parent, ठीक है। क्या है? सिंगल पेरेंट होता है वही रिप्रोडक्शन करता है, ठीक है। अब जैसे इसमें एग्जाम्पल बताया गया अमीबा का और हाइड्रा का, यीस्ट का, तो दो चीज़ इसमें बताई गई है, एक हाइड्रा और एक अमीबा का डायग्राम बताया गया है। तो पहले हाइड्रा जो कि आपके बुक में दिया है उसको देख लीजिए, जैसे कि बडिंग, क्योंकि ये बड के थ्रू हो रहा है ना, एक छोटा सा बड निकला, फिर बडिंग वो धीरे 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 डेवलप होता जाता है, ठीक है। क्योंकि जब एसेक्सुअल reproduction होता है हाइड्रा में, तो बडिंग इज द एसेक्सुअल, मतलब budding is asexual reproduction in which individual develops in the form of buds, ठीक है। जो एक आपको नया इंडिविजुअल देखने को मिलेगा वो किस फॉर्म में रहेगा, बड्स के फॉर्म में रहेगा ना। ये छोटा छोटा, ये छोटा सा जो आपने बड देखा है, ठीक, ये इस फॉर्म में रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि the nucleus of a parent hydra divides into two nuclei और one nuclei is pushed into bud, ठीक है। एक न्यूक्लियाई को ऐसे पुश्ड किया जाता है ताकि एक छोटा सा बड बन सके, जस्ट लाइक अ प्रोजेक्शन। इसके बाद धीरे धीरे ये बड़ा होता जाता है, इसकी ग्रोथ होती जाती है और ये जो बड है वो डिटैच हो जाता है, यहाँ से टूट जाता है अपने पेरेंट बॉडी से। ये अब इसकी पेरेंट बॉडी हुई ना, यहाँ से ये टूट जाता है और फिर ये फेवरेबल कंडीशन में अपनी साइज में फिर ये ग्रोथ करने लगेगा और इसमें से फिर आपको एक नया बड देखने को मिलेगा। फिर वो धीरे धीरे करके डिटैच हो जाएगा, मतलब ग्रोथ होगी और डिटैच होगा, फिर हाइड्रा फॉर्म कर लेगा। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि इसमें क्या है कि एकदम सेम इसी तरीके के आपको जो ऑफस्प्रिंग है या जो नया इंडिविजुअल एकदम सेम इसी तरीके से इसकी कार्बन कॉपी रहेगा, आपको इसको देखने को मिलेगा। ये ज़्यादा तक ये ये एसेक्सुअल reproduction जो होता है ज़्यादा तक लोअर लोअर पेरेंट मतलब लोअर प्लांट्स और एनिमल्स में देखने को मिलता है, ठीक है। लोअर प्लांट्स और एनिमल्स में जो बहुत शुरुआती टाइम पे देखने को देखे गए हैं, इस तरीके के आप कह सकते हैं कि इन तरीके के ऑर्गेनिजम्स में एसेक्सुअल reproduction होता है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों ने ये देखा कि एक पेरेंटल होता है, मतलब वन पेरेंट होता है, एक ही पेरेंट होता है जो कि reproduction करेगा। जो ऑफस्प्रिंग होगा, मतलब ये जो ऑफस्प्रिंग होगा वो क्या होगा, वो एकदम कार्बन कॉपी होगा। और इनमें एक और चीज़ होती है कि बहुत ही फास्ट मोड ऑफ reproduction होता है, ठीक है, बहुत ही जल्दी से reproduction हो जाता है, मतलब अपनी जो स्पीशीज़ हैं ये बहुत जल्दी इनकी, मतलब बहुत जल्दी इनके न्यू इंडिविजुअल्स फॉर्म होते हैं, ठीक है, in a favourable condition. Okay, अब यहाँ पर एक और मोड दिया है एसेक्सुअल reproduction का। अब जैसे आपने एक मोड देखा बडिंग, ठीक है, एक मोड आपने देखा बडिंग, ठीक है, बड होता है और निकलता है ताकि एक नया आपको इंडिविजुअल या नया मतलब आपको ऑफस्प्रिंग देखने को मिले। एक और प्रोसेस है, एक और मोड ऑफ reproduction है, दैट इज बाइनरी फिजन, ठीक है। बाइनरी फिजन एक दूसरे तरीके का मोड ऑफ एसेक्सुअल reproduction है। इसमें क्या होता है इसमें भी एक ही पेरेंट होगा, ठीक है, एक ही पेरेंट यू मतलब यूनी पेरेंटल होंगे, इसमें भी कोई गैमेट का फ्यूजन नहीं होगा और same to same carbon copy जो डॉटर सेल या जो ऑफस्प्रिंग हमें देखने को मिलेंगे वो सेम टू सेम इसकी कॉपी होंगी, ठीक है, इसमें भी वही चीज़ देखने को मिलेगा। बट डिफरेंट, डिफरेंस क्या है, इसमें क्या है, बडिंग है, ये छोटा सा बड देखने को मिलता है। इसमें क्या है, बाइनरी में फिजन का पहले आप मतलब जान लीजिए, फिजन का मतलब होता है कि टूटना, ठीक है, फिजन का मतलब क्या होता है, ब्रेकडाउन, फिजन का मतलब टूटना और बाइनरी का मतलब टू, तो मतलब दो पार्ट्स में टूटना, ठीक है, दो पार्ट्स में टूटना इसका मतलब हो जाएगा ना। तो इसमें क्या होता है, जो पेरेंटल सेल होता है वो दो, दो डॉटर सेल बनाता है। यहाँ पर देखिए ना, दो डॉटर सेल्स बनी है। अब ये दो डॉटर सेल बनाएगा, ये रहेगा एक, लेकिन बनाएगा दो डॉटर सेल। अब यहाँ पर डॉटर सेल लिखा है, इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब ये पहले से बता दिया गया है कि this will be the daughter या सन, जैसे कि बात होता नहीं है कि यहाँ पर डॉटर ही होगी, लड़की या लड़का, इस, इस इसमें ये सेंस बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इसमें क्या है कि इसका मतलब ये होता है डॉटर सेल का यहाँ पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मतलब होता है ऑफस्प्रिंग। क्या होता है, ऑफस्प्रिंग। ऑफस्प्रिंग का मतलब ये जो न्यू, न्यू इंडिविजुअल्स बन के तैयार होते हैं ना, न्यू इंडिविजुअल्स रिप्रोडक्शन के बाद में, इन्हें हम लोग डॉटर सेल्स कहते हैं, ठीक है। ऑफस्प्रिंग को डॉटर सेल कहा जाता है। इसमें ये कंफ्यूज मत होइएगा कि हाँ यहाँ पर डॉटर है तो मतलब लड़की है या सन, यहाँ पर ऐसा कुछ तो नहीं बताया गया है ना, सन सेल्स ऐसे तो नहीं बताया गया है, डॉटर सेल्स बताया गया है, इसका मतलब है कि ऑफस्प्रिंग से मतलब है, ठीक है, जो कि लोअर ऑर्गेनिजम्स में होती हैं, ठीक। डॉटर सेल्स ये देखने को मिलेगा आपको, लोअर ऑर्गेनिजम्स में हमें देखने को मिलती हैं, तो ऑफस्प्रिंग को ही डॉटर सेल्स बोलते हैं, ठीक। अब इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो मान लीजिए कि ये आपका है एक अम, आपके अमीबा, ठीक है, अमीबा है, ठीक है, अमीबा का स्ट्रक्चर दिया हुआ है। अब इसमें ये न्यूक्लियस है। पहले पहले, पहले क्या होगा कि इन न्यूक्लियस का मतलब आप पहले ये न्यूक्लियस स्प्लिट होंगे, ठीक है, ये धीरे धीरे करके पहले इनका न्यूक्लियस फ्रेगमेंट होगा, मतलब टूटेगा, डिवाइड करेगा, धीरे धीरे करके इनके इस ये जो अंदर में साइटोप्लाज्म होता है ना, आपने सेल चैप्टर पढ़ा है तो इसके पहले हम लोगों ने सेल चैप्टर पढ़ लिया है, तो जब हम लोग आपने सेल चैप्टर पढ़ा होगा तो उसमें आप, आप लोगों ने देखा होगा ना कि जो अमीबा होते हैं वो क्या होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, सिंगल सेल्ड एनिमल्स हैं, सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स है ना, ठीक। तो अब इनके पास क्या होता है, एक न्यूक्लियस है, पहले इनका ये न्यूक्लियस डिवाइड करेगा, ठीक है, धीरे धीरे इनका न्यूक्लियस के साथ ये साइट साइटोप्लाज्म के साथ ये धीरे धीरे करके ये भी अलग हो जाएगा, ठीक है, ये मतलब कि न्यूक्लियस के साथ इनका साइटोप्लाज्म भी अलग हो जाएगा, फिर धीरे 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 करके ये न्यू दो डॉटर सेल्स अपनी बना लेंगे, ठीक है। तो बाइनरी फिशन क्या है? It is a type of asexual reproduction when two parents, when a parent cell, when a parent cell, ठीक है, एक parent cell, when a parent cell splits into two daughter cells, ठीक है, जब वो दो डॉटर सेल्स में स्प्लिट्स हो जाता है। ओके, इसके बाद है कि इसमें फर्स्ट पहले क्या होता है कि पहले ये साइज में खुद ग्रो करेगा, ठीक है, कैसे कैसे प्रोसेस होता है इसको भी देख लीजिए। पहले ये खुद साइज में ग्रो करेगा, फिर इसका जो न्यूक्लियर मटेरियल्स है वो डबल हो जाएगा, डबल हो जाएगा, फिर उसके बाद धीरे धीरे करके वो डबल होने के बाद में कंस्ट्रिक्शंस अपीयर्स होंगे, आप साइटोप्लाज्म, फिर धीरे धीरे मतलब कंट्रिक्शन अपीयर्स होंगे ऐसे कि हाँ ये धीरे धीरे डिवाइड हो रहा है। फिर इसके बाद में साइटोप्लाज्म का, ये जो साइटोप्लाज्म का डिवीजन होगा, फिर फाइनली दो डॉटर सेल्स फॉर्म हो जाती हैं। ओके, तो इस तरीके से आपका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो पेरेंट होते हैं वही रिप्रोड्यूस करते हैं। ओके, तो this was about the budding and binary fission in amoeba. ठीक है, ये अमीबा में बताया गया है बाइनरी फिशन और ये बडिंग बताया गया है in hydra. Okay, I hope you all have understood all these uh, uh, topics. ठीक है, and in our next next video we will talk about sexual reproduction. एक एक टॉपिक लेकर के चलेंगे तो it will be clear to you. ठीक है, ताकि बहुत अच्छे से हर एक आपको पॉइंट्स, हर एक टॉपिक्स क्लियर होते जाएं। ठीक है, see you in the next video. Please if you like my video don't forget to like, subscribe and share. Thank you.